है यह लोग यह स्टुडेंट तो विश्टेंट लेक्ट्ट अवर सेकेंड लेक्टर वां बेसिक मैथमाधिक्स तो कल अमने क्या पढ़ा था एक बार कुई करते हैं तो सबसे पहले हमने देखा था वाट इस से तो मैं उसको विल्कुल तो सिंपल लेक्टिंग में क्या बोला था एडिस देखाता कि हम सेट्स को मलब कर सकते हैं इसा नहीं कि उसी से करना है कर सकते इस स्मॉल लेटर से भी पट इन जेनरल भी अरूजिग कापिटल लेटर इस एक तो होता है हमारा रोस्तर फॉर्म और एक सट विल्डर फॉर्म त इसके अंदर हम एलिमेंट्स लिखते हैं and the elements are comma separated ठीक है and the elements are comma separated उसके बाद हमने देखा था अपना सट विल्डर फॉर्म तो उसमें क्या था हमारा कि हम उस बाद डारेक्टली अलिमेंट्स लिखते हैं हम elements की property लिखते हैं ठीक है ना तो जैसे बहुत सार एक्जम्बल भी किये थे इवन और वाले किये थे ठीक है ना तो जैसे फॉर एक्जम्बल वाला हमने कैसे किया था कि जैसे ओड़ वाला देख लें थे एक बार तो जैसे मैंने बहुत का कि लेट से माई सेट ए इस नथिंग बट टू फोर शिक्स एट एंड सो और डिस इस माई रोस्टर फॉर्म तो एंड सेट मिल्टर फॉर्म में कैसे लिखा था हमने मैं का सेट इस सेट इस सेट अफ और अब मैं प्रॉपर्टी लिखंगो एलिमेंट्स की दन एलिमेंट्स का दिख रहे हैं 2, 4, 6, they are all even numbers तो I will say where x is equal to 2n and my n belongs to natural number, ठीके न, यह मेरा even वाला हो गया, similarly odd वाले में इधर 1, 3, 5, 7 आएगा तो इधर 2n प्लस 1 आएगा, अगर 2n प्लस 1 लिखा तो मुझे n belongs to whole number लिख अब आज की क्लास में हम discuss करेंगे continuous set, discrete set क्या होता है, continuous set क्या होता है, उनके अंदर operations, operations है मेरा मतलब क्या है, अपना क्या बोलते है, union, intersection, difference, like that way, ठीके न, उससे पहले कुछ बच्चों ने मुझे books का पूछा था, कि what all books we have to refer, तो मैं दो publication बता रहा हूँ, ठीके न, एक तो एक board के लिए आता है, subjective वाला, एक object, हमें जो खरीदना है, that is for, यही, objective mathematics, तो मैं इसका, तो मैं book बता देता हूँ, हात में लेके, just see this book, okay, I'll make it closer, this is the book that you have to buy, okay, so, एक बार मैं लिख देता हूँ, इतर, objective mathematics, objective mathematics, ठीके न, volume, you have to buy, दो volume आते हैं, तो volume 1 और 2, मैं दोनों एक सा लिख रहा हूँ, ठीके न, objective mathematics, और इसमें, short में लिखा है धर, for, JEE, main and advanced, main and advanced, ठीके न, and other engineering, तो यह, writer is R.D. Sharma, okay, so, this is the book that you have to buy, both the volumes, ठीके न, volume 1 में क्या हैं, mostly 11th का स्लेबस है, but मैं दोनों volume इसली बोल रहा हूँ, कुछ पार्ट of 11th, that is, trigonometry वाला पार्ट जो है न, थ दोनों volume एक साथ पर्चेस करो, you'll get in Amazon, या फिलिपकार्ट से, you can buy both the volumes, ठीके न, and the second book is, this is the first one, this is specially for mains, advanced का भी cover होता है, but mostly mains के लिए, और जो advanced के लिए है, that is, for scene-age publication, लिख लो, इसको भी मैं तो मैं बता देना हूँ, जैसे for example, यह है, देख लो, एक बार, close से लिख लो, ठ इस, this is, I think, trigonometry, it is there, trigonometry, ठीके न, यह trigonometry का है, जो मैं तो मैं भी बता रहा हूँ, और इसका writer है, G. Tevani, and this is scene-age publication, scene-age publication, ठीके न, इसके total, पांच volume आते हैं, पांच आते हैं, इसर मैं लिख देता हूँ भले, एक तो आता trigonometry का, जो मैंने बोला, ठीके न, इसमें दूस आएगा तुमारा, जो तुम्हें, required है, 11th class में, especially, हमारा, एक तो coordinate geometry, coordinate geometry, लिख लेना, ठीके, coordinate geometry, and the third one that you have to buy this year, is algebra, algebra, इसके बाद, दो volume और बचते हैं, हमारे, एक आता है, हमारा vector 3D करके, यह वारा दो volume, जो 4th or 5th number पे लिख रहा हूँ, अगर वो पर्चेस कर रहा हूँ तो ठीक है, otherwise you can buy it next year also, because vector and 3D, it is in 12th syllabus, so vector and 3D, करके आता है, और जो 5 हा है, that is the most important in the whole mathematics, that is calculus, more weightage-wise, calculus, ठीक ना, so यह जो 5 हो मैंने बुक्स बताई, these all are of scene-age publication, ठीक ना, लिख लिया वाने था, scene-age publication, and the writer is G. Tiwani, sir, ठीक ना, Tiwani sir का है, और publication is scene-age publication, okay, so at least you should buy these 3, from this, and this is a foremost, मतला, RD शर्मा तो होना ही होना चाहिए, जो यह बच्चा जैई की तैयारी कर रहा है, उसके पास, I feel की RD शर्मा तो होना ही चाहिए, और मालो जिसको अपना level बढ़ाना है, especially advanced के लिए prepare करना है, so this is the best book, for advanced, ठीक ना, so I hope, जिसने भी पूछा था मुझ से उसको clear हो गया होगा, कौन-कौन सी book लेनी है, और बाकी फिर, अगर मुझे लगता है कोई particular chapter किसी अच्छी book, कोई और book में दिया है, तो I'll give you the, जब तुमारा physical leader class में आने लगोगे, school आने लगोगे, तो मैं तुमको उसके Xerox वगरा प्रोवाइड करवा दूँगा, ठ पेशलिए अगर उसमें एक chapter अच्छा है, तो हम पूरी book क्यों खरी दें, बट ये दोनों तो जरूरी ही है, ठीक है, चलो, अब हम start करते हमारा lecture, तो ये copy कर लेना, एक जागे लिख लो, ठीक है न, कि हमें कौन-कौन सी books लेनी है, and order it as soon as possible, ठीक है, डेले मत करना, school will not give you, ठीक है, I think school will not give you these books, school का एक अलग module है, वो तो में मिलेगा, ठीक है न, वो उसमें बहुत अच्छे questions है, वो तो कर नहीं है, but these two are additional books, ठीक है, चलो, तो जैसा कि मैंने बोला कि आज की class में हम क्या पढ़ेंगे, discrete set क्या होता है, continuous set क्या होता है, और उनकी ऊपर कुछ operations ठीक है, तो first write down, discrete set, discrete set, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, तो पहले हम definition लिख लेते हैं, उसके बाद फिर समझते हैं, तो ऐसे लिख लो, तो, it is a set, बिच कन, ऐसे लिखनो लिख लो, कुपना लेंगे, फॉर्म लिख लिख लो, इसे लिख लो, whatever is written, whatever, is written, within the curly brackets, with, in the curly brackets, curly brackets, whatever is written, within the curly brackets, are only present, are only present, are only present, no other element, no other element, is covered by this, is covered by this, इसका मतलब क्या है, जैसे मैंने लिखा, set a, और उसमें बोला है, we have to write in curly brackets, let's say, मैं इसके अंदर दो elements लिख रहा हूँ, let's say, 1 and 2, तो 1 and 2 लिखा मैंने, तो इसने क्या बोला, कि, इस set के अंदर, हमारे पास, दो ही element, 1 and 2, जो तुम curly bracket के अंदर numbers लिख रहे हो, they are only present, तो बच्चों confusion होता है, कि, सर हाँ, ठीक है, वो तो, दो number लिख रहे हैं, तो 2 ही तो present होंगे, नहीं, ऐसा नहीं है, इस particular scenario में है, एक set is, inside the parenthesis, 1,2, तो इधर ऐसा नहीं कि 1 or 2 present है, नहीं, इधर तो 1.1, 1.2, 1.24, 1.9, 1.95, वो सारे present है, तो इसलिए मैंने ऐसे लिखा definition, जो दिख रहे हैं, जो हमने लिखे हैं, कर ली brackets में, only those numbers are present, बाकि इधर ऐसा नहीं है, इसका actual definition का है, वो अभी हम पढ़ेंगे, continuous set का, but for time being, तुम ऐसे बोलो, कि ऐसे बोलते हैं, कि जो दिखता है, वही बिखता है, तो वही चीज हो गई, जो दिख रहा है, वही इसमें present है, उसके अलाबा कुछ नहीं है, जैसे 1 or 2 दिख रहा है, ऐसा नहीं कि 1 or 2 के बीच के इतने numbers है, वो भी इसमें present नहीं है, cable 1 और cable 2, इसलिए word उस हुआ है, discrete, ठीक है, clear हुआ है, चलो, अब आते है mean, that is continuous set, continuous set, तो continuous set को मैं ऐसे 2-3 तरीके से बता रहा हूँ, जैसे for example, मैं ऐसे लिखा, close bracket, अच्छा चलो, पहले इसको, कैसे denote करते हैं, discrete set के लिए, तो हम use करते curly brackets, उदर लिखा नहीं था, तो लिख ले न, it is denoted using curly brackets, continuous set के लिए, दो तरे के brackets होते हैं, पहले वो लिख लेते हैं, एक तो होता है हमारा, ऐसे square bracket, इसको हम बोलते है, close bracket, लिख लो इदर, close bracket, और एक होता है ये, जिसको हम English में तो बोलते है, parenthesis, और बाकिया हम इसको math में क के, बट अभी के लिए, this is my close bracket, that is square bracket, English में क्या बोलते हैं हम इसको square bracket, square bracket, math में क्या बोले का हम इसको, close bracket, and in English we are calling it as parenthesis, p-a-r-e-n-t-e-h-e, देख ले ना, spelling, parenthesis, and in math we call it as open bracket, I hope clear हुआ होगा, चलो, अब आते हैं, इसके definition पे, तो let's say, मैंने लिखा, close bracket, मतलब square bracket, a, b, इसका मतलब क्या है पहले, इसका meaning लिखते हैं, what does this mean, close a, b, इसका मतलब क्या है, a और b के बीच में, जितने भी numbers आते हैं, let's say मैं पहले इसको नाम दे देता हूँ, let's say मैंने लिखा, let's say this is my set c, set c, which is defined as a close से b close, this is close bracket, a close से b close, तो मैं क्या बोलूगा, इस set के अंदर क्या-क्या present है, a और b नहीं, उनके अलाबा भी कुछ present है, जैसे, curly bracket में तो मैंने, जैसे मालो, इदर मैंने अगर मालो, square की जाएगे curly लिखा होता, let's say मैं ऐसे लिख रहा हूँ, square bracket, curly bracket, a, b, इसके अंदर तो दो ही element present है, a और b, पट इसके अंदर कुछ और भी present है, क्या, all the numbers lying between a and b are present in this set, and also a and b are present, जैसे a और b ना लिख के, let's say मैं ऐसे simple language में 1 or 2 लिख देता हूँ, 1,2, what does this mean, this means, all the numbers between 1 and 2, are present in this set, as well as 1 and 2, 1 or 2 क्यों present है, because मैंने दर close bracket लगाया, जैसे अभी हम देखेंगे open bracket का, उसमें क्या होता है, वो corner वाले elements present नहीं होते है, but इदर square लगा है, कम क्या बोलेंगे, all the numbers between 1 and 2 are present, and also 1 and 2 are present, अब कोई बोलेगा, 1 or 2 कोई बीच में number कितने होते हैं, there are infinite numbers, for example 1.1, 1.11, 1.12, 1.12, 1.12, 1.13, 1., so there are infinite numbers in this set, 1,2, close bracket, तो मैं इसको, यह तो होगा अपना mathematical, इसको मैं variable का transfer में कैसे लेख रहा हूँ, अगर मैंने मानलों, ऐसे लिखिया, close, a close से b close, ऐसे read करते हैं, a close से b close, चलो, इसको ऐसे लिख भी लो, a close से, a close से, b close, एक तो मैं ऐसे simple language में, crude language में ऐसे read करता हूँ, a close से b close, अब इसके अंदर है क्या, all the numbers, लेख लो इसको, all the numbers between a and b are present, all the numbers between a and b are present, this much is not sufficient, इसने तो क्या बोला, a और b के बीच के नमबर, मतलब अगर मैं इस से समझू, one और two के बीच के सारे नमबर, but one और two भी तो लेना है मुझे, तो मैं और क्या write करूँ, also a and b are present, तो लेख लो, also a and b are present, clear हुआ बच्चों, मैंने बुला, इसको read कैसे करेंगे, a close से b close पहली बात तो, और इसके अंदर कौन-कौन से element present है, a और b के बीच में जितने भी numbers होंगे न, for example अगर मैं 1,2 लेखा, तो one और two के बीच में infinite numbers are there, all those numbers are present in this set, and also a and b are present, getting it? चलो, तो video pause करो, इतना पहले लिख लो, तो अब मैं ऐसे चार combination बना सकता हूँ, square और open bracket के, क्या-क्या, जैसे एक तो मैंने यही लिखा, ठीक न, इसको थटा देता हूँ, एक तो मैंने यह लिखा, a close से b close, इसी को अब मैं ऐसे लिख रहा हूँ देखना, दूसरा इसमें क्या बनेगा हमारा, a close से, b open, a close से, b open, बतलब this is square bracket and this is parenthesis, तो combination of those two, but जो मैंने दिखाया था, continuous set के अंदर हम दोनों यूज़ करते हैं, और दोनों का mix भी उसकरते हैं, इधर क्या होगा interpretation, interpretation means, इस set के अंदर क्या-क्या present है, all the numbers between a and b, but also a is present, b नहीं बोलेंगे, b पे क्यों हो, नहीं बोलेंगे, b पे open लगा है, इधर लिख भी लो, ये जो bracket लगा रखाया, मैंने, this is closed bracket, closed bracket, and this is open bracket, ठीक है न, तो मैं क्या बोलूँगा इसको, all the numbers between a and b are present, all the numbers between a and b are present, और क्या लिखूँ, अब a पे close लगा है न, तो क्या बोलूँगा, a is also present, b तो नहीं बोलूँगा, बिकाउज b पे तो open लगा है, तो लिखूँगा also, जैसे इधर तो क्या था, दोनों side close लगा था, तो इधर तो हमने लखा था, also a and b, both are present, बट इधर के बल, a पे close लगा है न, तो I will say, also a is present, clear हुआ चीज, similarly हम मैं एक और लिख ले था हूँ, combination, अब मैंने इधर open लगा है, a open से, इधर मैं b close लगा रहा हूँ, this is my close, this is my open, ठीक है न, a close से b open, इसमें क्या बलूँगा, all the numbers between, तुम लेख लेना, मैं dictate कर देता हूँ, all the numbers between a and b are present, अब b पे close लगाया है, तो मैं क्या बलूँगा, also b is present, a is not present, because a पे open लगा है, clear है, and lastly, मैं कहा लेखूँगा, a open से b open, इसमें कह लेखूँगा, all the numbers between a and b are present, all the numbers between a and b are present, अब a और भी नहीं है, मैं अब चुप हो जाओँगा इसके बाद, इसमें मैं इतना statement देके फिर चुप हो जाओँगा, I will not say either a or b is present, because दोनों जागे open लगा है न, तो इसमें a और b नहीं है, but a or b के बीच के सारे numbers इसमें available है, clear हुआ बच्छो, getting an idea of discrete set and continuous set, I think हो गया हुआ, clear, और नहीं भी हुआ तो कोई worry करने की बात नहीं है, doubt sessions है हमारे पास, वैसे ये doubt session नहीं भी है मालों जिस दिन doubt session नहीं भी है, तुम WhatsApp पर पूछ सकते हो, normally ठीक है न, during the lectures or in the evening at whatever time, और जैसे ही मेरे को convenient time मिलेगा है, as possible I will free, I will reply to that, okay, अब हम आते हैं, ये तो हमने देख लिया कि set, दो तरह के सोते हैं, discrete set, continuous set, और उनका explanation देख लिया, अब हम देखते हैं, how to represent sets on a number line, तो लिख लो, to represent set on a number line, representation of sets on a number line, number line, representation of sets on a number line, जैसे for example, पहले हम continue set की बात कर लेते हैं, उसके बाद फिर हम डिस्क्रीट set की बात कर लेंगे, ठीक हो, बहुत ही आसान चीज़ है, देखो, अभी लग रहा होगा कि सब्सक्री क्या चोटी चोटी चीज़ें पढ़ रहे हैं हम हों, यह चोटे बिल्टिंग ब्लॉक्स है, जब हम चोटे बिल्टिंग ब्लॉक्स अच्छे से सीखेंगे, तभी हम एक बिल्टिंग खड़ी कर पाएंगे, मतला है एक हैवी कोशन कर पाएंगे, ठीक है ना, इसलिए एक एक चीज तुमनों का crystal clear होना चाहिए, ओके, चाहलो, तो जैसे for example, let's say मैंने set A लिया, और इधर मैंने लगाया, let's say 1 close से, let's say 3 close, ठीक है ना, अब ध्यान से देखना, how I am representing this set on a number line, because यह सब आना चाहिए, अभी हम इसका, जब हम देखेंगे न, operations, union, intersection वगेरा, तो हमें यह सब plot करना आना चाहिए, ठीक है, तो अब मैंने इसको plot करना है, तो पहले तो मैंने यह number line मनाई, अब इसके अंदर जो number लिखे, 1 और 3, उनको मैंने पहले इदर locate किया, तो let's say 1 इदर है, माल लिया 1 इदर है, तो 3 कहा होगा, of course इसके right में, left में 1 बदान देखा, ठीक है न, 3 is greater than 1, तो it will come on the right of 1, so let's say this is 3, अब मैंने को क्या करना है, अब हमने क्या किया, 1 के उपर एक ऐस इसका मतलब क्या था, जिसे 1 close से 3 close का meaning क्या था, all the numbers between 1 and 3 and also 1 and 3 are present, तो पहले मैंने बोला, all the numbers between 1 and 3, तो 1 और 3 के बीच के इस सारे number present है, तो हम क्या करेंगे, इदर से एक line join कर देंगे, this dark line, अभी complete नहीं हुआ है, इतना dark line लिखने पे, तो मैंने ये बोल दिया कि, all the numbers between 1 and 3 what about 1 and 3, आप हम दुबारा कॉशन पे करें, तो 1 पे close है, तो 1 पे close है, तो क्या जाएगा, इसको हम fill कर देंगे, similarly 3 पे close है, तो इसको हम 3 को fill कर देंगे, तो ऐसे लेख लो, this is filled circle, filled circle, filled circle मतलब ये जो 1 element है ना 1, 1 पे filled लगा है, इसको मतलब 1 भी मेरे set के अंदर है, similarly 3 पे filled ल filled circle, get it, चलो, अब हम दूसरा example ले लेते हैं, let's say मैंने लिखा, अब मैंने 1 close है, इधर 3 पे open bracket लगाया, इधर तो मैंने क्या किया था, दोनों close bracket लगाये थे, अब मैं इधर 1 पे तो close लगाया, और 3 पे open लगाया, तो कैसे plot करूँगा, again same thing, 1 और 3 को locate करूँगा, let's say this is 1, this is 3, फिर 1 पे hollow लगा दिया, 3 पे hollow लगा दिया, एक निट के लिए, अब all the numbers between 1 and 3 are present, therefore, I'll put a dark line here, ठीक है, अब आपे fill करें या नहीं करें, तो I'll get here 1, तो 1 पे close है, तो मैं क्या करूँगा इधर 1 पे, I'll put filled, I'll fill this, यह हो गया, अब मैं 3 पे आया, 3 पे क्या है, open है, 3 पे open है, तो इधर मैं क्या करूँगा, इधर hollow ही रहने दूँगा, इसको मैं fill नहीं करूँगा, this means, कि मेरा 3 is not in this set, तो मेरा representation यह हो गया, इसको लिख लो, this is hollow circle, H-O-L-L-O-W hollow circle, and this is my filled circle, getting it, video pause करो, इसको copy करो, ठीक है ना, अब आपन बढ़ते हैं, continue करते हैं, ठीक है, चलो, और दीख लेते हैं, अब तुम लोग plot करना, let's say, मैंने set A लिखा, अब मैं 1 पे open लगा जिता हूँ, 3 पे close लगा जिता हूँ, तो again, 1 औ 3 को पहले locate किया, यह मेरा 1 है, यह मेरा 3 है, 1 पे hollow पहले लगा दिया, 3 पे hollow लगा दिया, बीच के सारे numbers, तो मतलब यह dark line, ठीक है न, this dark line, now what about 1 and 3, 1 पे तो open ही रहेगा, तो यह तो मेरा hollow ही रहेगा, जैसा था, अब 3 पे दर close है, तो बस मैं दर क्या करूँगा, उस circle को fill कर दूँगा, this is my circle, so this is filled, ठीक है, तो all the numbers between 1 and 3 are present, and also 3 is present, simple, ठीक है, और एक और combination बचा मेरा, let's say मैं दर लिख देता हू set A is equal to, let's say 1 open से 3 open, तो simply again all the numbers between 1 and 3, तो यह 1 लगाया, यह 3 लगाया, इधर hollow, इधर hollow, इसको join कर दिया, simply, so बस इधर hollow ही रहने दिया, the reason is, 1 पे भी open लगा, 3 पे भी open लगा, इसका मतलब, 1 and 3 are not in my set, but उनके बीच के सारे number मेरे set के अंदर available है, but not 1 and 3, therefore, I'll remain as it is only, ठीक है, न 1 and 3 पे hollow ही रहने दूगा, ठीक है, ना, फिल्ड नहीं आएगा, so यह तो हो गया हमारा, representation of set on number line, for continuous set, ठीक है, अब discrete set की बात कर लेते हैं, ठीक है, ठीक है, तो वीडियो पॉस करो, इसको copy करो, बहुत छोटी छोटी चीजह हैं, बहुत छोटी, और दीरे दीरे हम अपना level बढ़ाएंगे, ठीक है, ना, और तुम्हारे कोई भी suggestions हो कि सर, ऐसा है, मतलब, तो यह most well, suggestions are most welcome, कि सर, मतलब, phone size तुम्हें बढ़ा चाहिए, या मतलब, whatever you want, you let me know, कि मतलब, तुरा slow जाना है, या कुछ पर questions और ज्यादा, मतलब, whatever, जैसा भी तुम्हें, suggestions are most welcome, जो मुझ presentation of set और number line, discrete set की बात कर लेते हैं, तो let's say my set is, set is, अब curly bracket में लिखने हैं एक तो, और let's say मैंने इदर तीन elements लिए, 1, 2, 5, तो इसका मतलब क्या होता था, जो लिखा है, वही मेरे set के अंदर present है, इसका मतलब, इस set के अंदर मेरे पास केवल तीन elements है, 1, 2, and 5, ठीक है, तो what I will do, first I will plot the number line, कहीं भी मैंने let's say 1 को इदर लिखा, तो of course 1 के right में 2 आएगा, तो मैंने 2 को लिख दिया, then comes 5, तो 5 will also come on the right side of 2, so 5 इदर खर दिया, तो सबसे पहले तो मुझे, जो मैंने अंदर numbers लिखे हैं, that I will locate on number line, अब क्या करूं, अब again, अब क्या करना है हमें, उदर तो क्या था, जैसे 102 के बीच के सारे number होते थे, तो 102 के बीच में एक line लगा देते थे, but इदर नहीं करेंगे, इदर we will simply put dots here, dots here, dots here, dots here, और इसको join कर दो करना है तो, you can, this is what, this means what, मेरे set के अंदर 1 presenter, 2 presenter, 5 presenter, no other elements, तीक ना, 102 के बीच में इदर कुछ भी line नहीं है, इस वाला, 102 क 5, these 3 elements are present in this set, ठीक है, for example, जैसे एक आद और देख लिया, let's say, set D is equal to, minus 6, minus, चलो जो, minus 11, 0, 10, 31, let's say, these are my numbers, okay, so, हम number line पे locate करना, start करता है सब पहला numbers को, तो, let's say, we'll start with 0, तो मैंने कहीं भी, एक पहला number तो कहीं भी रख दो, कहीं भी रख दो मतलब, इस number line पे, तो, अब मैं next number पे आता हूँ, तो, ये मेरा locate हो गया, अब 10 का आएगा, 0 के right में, तो, let's say, 10 is here, when 31 will come, right of 10, so, this is 31, minus 11, 0 के left में आएगा, तो, let's say, this is minus 11, minus 6, 0 और minus 11 के बीच में आएगा, तो, let's say, this is minus 6, तो, सबसे पहले तो, मैंने इन numbers को number line पे locate किया, अब बस, discrete set है, तो, you have to just put here dots, dots, मतला, filled circle एक तरीके से बोल सकते है, all these are filled circles, और इनको join कर दो, इसे, इसका मतलब क्या हो गया, this is a set, which contains 5 elements, minus 11, minus 6, 0, 10, 31, ठीक न, these 5 elements are there in this set B, which is discrete, clear हुआ, समझ में आया ना, तो, video post करो, एक बार, quick review, खुद के मन में कर लो, हमने क्या-क्या पढ़ावी, ठीक है ना, अब हम आते है, various operations on set, तो, copy करो इसको, operations में हम तीन देखेंगे अभी, half-lal के लिए, क्या-क्या, वही काम क्या है, मतलब, half-lal के लिए, वही main है, ठीक है, क्या है, अब लेकलो, various operations on sets, various operations, sets, टीक है ना, sets क्यों पर, various operations, मतलब, हम इदर किस चीज की बात करते वाले है, union of two sets, intersection of two sets, difference of two sets, these three things we'll cover here, तो first write down, union of sets, union of sets, समाझ ना, इसको, और इंपोर्टेंट है, ठीक है, let's say, we have two sets, A and B, और मुझको उनका union निकालना है, ठीक है, तो, इसके लिए, symbol क्या use होता है, U, ऐसा, U करके, कैसे लिखते हैं, जैसे, A, पर बीच में U लिखा, और इदा लिखा B, this is what, A union B, क्या लिखेंगो, इसको read कैसे करूँगा, A, U, N, I, U, N, union B, तो, अब हम देखते हैं, इसमें क्या क्या elements आएंगे, इसको define कैसे करें, तो, लिखो, यह क्या basically, this is what, यह A union B, एक set होगा, पहली बात तो, लैसे, लिखो, this is a set, पहली बात तो, this is a set, पहली बात तो, यह a set होगा, अच्छी बात है, अब उसके अंदर होगा, क्या क्या, तो, दोनों के common elements है ना, A और B में, जो common elements है, वो भी इसमें present होगे, ठीक है, तो मैं इसको कैसे लिखो, this is a set containing, this is a set containing, the elements, containing the elements, which are present, which are present, either in A, और in B. इस definition से यसे लगता है बच्चो को, generally, अब मैं class में पढ़ाता हूँ, तो बच्चे लोग बोलते है, इसका मतलब की जो A और B में present है, दोनों में present है, क्या आप वो नहीं लेखेंगे, नहीं वो तो लेखेंगे ही लेखेंगे, मतलब, इसका मतलब यह नहीं लिखा है, मैंने बच्चे लोग interpret, इधर इन्हें बला, या तो यह मैं present हो, या भी मैं, what about, वो elements जो दोनों set में present हो, वो तो आएंगे ही, आएंगे इसमें, तो और clarity के लिए इसका हम ऐसे लिखनेते हैं, और, ऐसे लिख लो, the element, element should be present, should be present, in at least, in at least, one of, A, और B, अब ज्यादा clear हो गया होगा, मैंने बोला, A union B, एक तो पहली बात, एक set है, जिसके अंदर elements क्या होगे, जो A के अंदर है, वो भी इसमें होगे, B के अंदर है, वो भी इसमें होगे, plus A और B के intersection, मतलब intersection word use नहीं करूँ हो, because वो तो भी आएगा, A और B के बीच में जो common elements है न, वो भी इसके अंदर present है, जिसली मैंने लिखा, this is a set, उसके अंदर क्या present होगा, the elements which are present in at least one of A और B, A और B में कम से कम, एक दोनों में से एक जगे तो present होना चाहिए, elements, वो ही इसके अंदर लूँगा मैं, ठीक है, clear है, जैसे for example, एक छोटा से example देखते है, जैस let's say 3 close, 3 close से 7 close, ठीक है न, now I have to find A union B, मुझे A union B निकालना है, ठीक है अब क्या करें, इसली अब हमारा सबसे पहले हमारा task क्या होगा, A और B को पहले हम number line पे plot करेंगे, उसके बाद union लेंगे, तो पहले मैंने A को plot किया, तो ये 1, ये 5, और दोनों जागे close है, तो इधर भ ठीक है, उसके बाद same scale पे, हम नीचे की तरफ, set B को plot करेंगे, this is my set A, which is containing all the elements between 1 and 5, and also 1 and 5, अब मैं क्या बोल रहा हूँ, B set को मैं plot कर रहा हूँ, on the same scale, मतलब 1 को इधर ध्यान रखते हुए, और 5 को इधर ध्यान रखते हुए, I will locate 3 and 7, तो of course 3 will come on the right of, 3 will come on the right of 1 and before 5, so somewhere here, 3 and 7 will come after the 5, so 5 तो मेरा इधर है, तो इसको मैंने plot किया, तो इधर भी filled आएगा, because 3 is close, here 7 is close, so this will come like this way, ठीक है, यह तो हो गया, A और B set, चलो इसके अंदा लिख दो बहले, ऐसे लिख दो, this is my set A, this is my set A and this is my set B, ठीक है, अब मेंको इनका union लेना है, तो union में क्या बोला था, कि जो union है, that itself is a set, एक तो पहली बात यह set होगा, जिसके अंदर कौन-कौन से element होगे, जो A में present होगे, जो B में present होगे, जो इन दोनों में common elements है, वो भी इसके अंदर present होगे, मतलग, इसके अंदर जो elements है, that should be present in at least one of A औ B, तो अब देखना, मैं कैसे बता रहा हूँ, देखो, अब one से लेके three तक, पहले तो मैंने one को locate किया, one, अब देखो one से लेके three तक तो ऊपर वाले set ने सारे number दे दी है, ठीक है, तो मतलब one से three तो आना ही आना है, मेरे one से three तो आएंगी आएंगे, फिर three से लेके five तक, त ultimately मेरे a union B में क्या आएगा, सारे elements आजाएंगे one से लेके seven तक, one से लेके seven तक I will get all the elements, so here also filled, here also filled and like this way, this entire, this is what my a union B, if a is this, b is this, then this is a union B, और इसको फिर मैं उल्टा कर रहा हूँ है, अब representation हो गया, अब मैं इसको कैसे लेकू, I will write one close से seven close, this is the answer, if s at a is this, set B is this, then this is my set A union B, I hope clear हुआ होगा, अभी एक बार मैं difference और intersection वाला पार और cover कर लू, उसके बाद फिर मैं एक साथ illustration लूँगा, ठीके न, for practice, और ऐसा नहीं इतने simple, अभी बहुत, इसमें भी ऐसे complicated section बनती है, थोड़ी थोड़ी चीजे, मैं open close के mix कर दूँगा, तो you have to be very cautious, especially जो third वाला है न, difference of sets, वो थोड़ा, first time बच्चों को थोड़ा confusion लगता है, but I'll make it easy for you, okay, चलो, ये तो होगे union of sets, अब आते हैं intersection, जैसा कि मैंने बोला, अभी हम इन पर दुबारा आएंगे, examples पे, बहुत सार examples करेंगे, don't worry, तो अब इस union को अटाके, इधर से even अटाके, तो इधर से यू अटा देते हैं, तो लिखो next is intersection, intersection of sets, इसको अप्रिफेक्टर करते हैं, ultra u, this is not u, this is ultra u, लिख लो तो में लिखना है, तो ultra u, तो intersection of sets क्या होगा, ऐसे नाम से indicate हो रहा है, कि इसके अंदर क्या-क्या present होगा, एक तो पहली बात दो set का intersection को मैं कैसे represent करूँगा, a, ultra u, b, तो ये क्या है मेरा, of course this is a set, पहली बात तो this is a set, अब इसके अंदर कौन-कौन से elements present होगे, वो elements जो a और b में common हैं, दुबारा एक बात सुनो, वो elements जो a और b दोनों में common हैं, they all are present in a intersection b, तो लिख लो इसको, this is a set containing, this is a set containing, this is a set containing, the elements, the elements which are common, which are common between a and b, वो सारे numbers, या वो सारे elements, जो a और b दोनों में present हैं, वही इसके अंदर आएंगे, तो को a union b में तो क्या हो रहा था, कि दोनों में से एक में भी आ रहा हो ना, तो भी हमारा a union b में आ रहा था, पट intersection में ऐसा नहीं, intersection में क्या है, वो elements जो common हैं दोनों set के अंदर, वही इसके अंदर present होगे, लेट से पहले वाले एक्जामपल ले लेता हूँ मैं, यसे मैंने I think क्या लिया था, a को one close से, I think five लिया था, five close, और set b को लिया था मैंने, three close से seven close, this is what my previous example, now I want a intersection b, तो पहले मैंने a को plot किया, one, five, fast कर देता हूँ, थोड़ा हमने already कर लिया ये, ये field, ये field, उसके बाद, b set को plot कर हुआ, तो three will come in between one and five, so let's say this is three, seven will come after a, so seven, and this is the, this is what, representation of set a and b, on number line, now you have to see the common elements, अब common elements mark करते हैं, तो मैंने बुला, one से लेके three तक, one से लेके three तक, ठीक है न, numbers जो हैं, वो उपर वाले set में तो present हैं, लेकि नीचे नहीं है, तो one से three तो नहीं आएगा मेरा answer में, फिर मैंने बुला, three से लेके five तर, तो मेरे, इसके अंदर इसके अंदर भी आ रहा है, इसका मतलब a intersection b, three से five तो आएगा, और देखने, फिर five से लेके seven, उपर वाले set में तो present नहीं, नीचे present है, तो वो भी नहीं आएगा, तो कि दोनों में होना चाहिए present, तभी मैं उनको a intersection भी मिलूँगा, तो finally what you are getting, this much part only, ये वाला part, this is what, common, these elements इसको five बोल रहा हूँ, तो मेरा answer हो जाएगा, three से five, अच्छा, अभी मैं open close लगा रहा हूँ, अब मैं open लगा हूँ ये close, three पे, just think at once, I will put close, the reason is, three इधर भी present है, और इधर भी present है, क्योंकि जब मैं ऐसे line में आइगी नहीं है, तो all the numbers between one and five are present, तो इसके अंदर three भी आ रह same is the reason for five, five जो है मेरा उपर तो दिखी रहा, फिल्ट सरकल है, और नीचे मैंने क्या बोला था, three से लेके seven तक के बीच में, जितने भी numbers है, all are present in this set, and we know five is the number between three and seven, so this is present in this set, तो जो मेरा element five, a single element five, that is present in both the set, so I will put here, close, got it, तो ये हो गया मेरा, what, A intersection B, ठीक है, plot कर ना हो तो, you can plot, this is three, this is five, ये आया, इसको filled, because three पे close है, line फिर five पे close है, तो यो हो गया हमारा, three close है, five close, got it, चलो, यो हो गया, intersection of sets, और भी आएंगे, again मैं जैसे पहले बोला, कि first we'll complete all the three definitions, okay, copy करते जाना, each and everything, और कुछ पार्ट में, during the lectures भी कुछ कोश्चन्स दे दूँगा, union intersections के basis, पे feel comfortable with this, because बहुत basic चीज़ है ये, ठीकर ना, because आगे जो बड़े-बड़े questions होंगे, उनमें ये सब चीज़े use होने वाली है, ठीकर ना, चलो, next is, difference of sets, ये थोड़ा, starting में बच्चों को confusion लगता, but I'll make it very simple for you, difference of sets, बहुत important, ठीकर ना, तो इसको हम कैसे denote करते है, जैसे for example, A में of two sets A and B, अब इसके अंदर होगा क्या, इसको समझते हैं, ठीकर ना, तो मैं पहले definition लिख दी, A minus B, उसके बाद अपन समझते हैं इसको, तो पहली बात तो this is a set, पहली बात तो, एक तो set है, this is a set, पहली बात तो, इसके अंदर present क्या क्या होगा, इसके अंदर होगा, एके elements present होगे पहली बात तो, बट वही element जो B में present नहीं है, मतलब क्या हुआ, पहले लिख लेता है, इसलिए मैंने बोला था, शुरू में बच्चों को, शायद थोड़ा conclusion होता है, first time I will write it down, this is a set which contains, containing elements of A, इतना बोलना काफी नहीं है, विकाज इतना बोलने में तो मैंने, इस set को A के बराबर कर दिया, अभी इसमें से कुछ हटाना है मुझे, अब मैं क्या लेखों, this is a set containing elements of A, which are not in B, मतलब हमें A के elements लेने हैं, बट उन में से वो हाले elements हटा देने हैं, जो उसका B के साथ common है, क्या बोला दुबारा, A minus B is a set, पहली बात तो, containing the elements of A, which are not in B, मतलब A के वो elements लेने हैं, जो B के साथ common नहीं है, मतलब क्या है, जैसे अगर हम इसको Venn Diagram से समझें, इसको अगर हम Venn Diagram से समझें, तो जैसे Venn Diagram शाहिए तुम में से किसी, I think सबको तो नहीं पता होगा, बट जिसको पता है, अच्छी बात है, नहीं भी पता है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, यह हमारा आएगा आगे के chapters में, दो-तिन chapters हैं, जिनमें I'll teach you Venn Diagram, एक तो probability आएगा, और एक आएगा mathematical reasoning, in those two chapters I'll teach you Venn Diagram, बहुत छोटा सा पार्ट है, आदे घंडे का topic है, ठीक है, बट अभी के लिए, जिसको आता है उसके लिए, let's say this is set A, this is set B, this is set A, this is set B अब इसने क्या बोला, अच्छा, अब तुम्हें जिसे बहुत से बच्चों को पता भी हो, यह जो मैं अब red में mark कर रहा हूँ, जो red में mark कर रहा हूँ, यह region जो है न, यह क्या है मेरा basically, this is common between A and B, तो इसको हम क्या बोलता है इस region को, जो भी हमने इससे पहले देखा, A intersection B, अब A minus B क्या होगा, खुछ सोचो एक बार, वीडियो पॉस्ट करके, इस diagram के साफ से A minus B क्या होगा, अब मैं इसके answer पर आता हूँ, A minus B, अब मैं shade कर रहा हूँ, पहले तो यह देखू, इसने बोला क्या, it is a set, उसके अंदर क्या present है, A के elements present है, बट उसमें से मुझे वो हैं, A के elements हैं, और उसमें से क्या हटाना है, उसमें से जो B के साथ common है, वो हटाना है, वो हटाना है, देख ले न, in whatever language you feel comfortable, Hindi, Marathi, whatever, you can knight it down, ठीक है न, A के elements लेने हैं, बट उसमें से वो पार्ट हटाना है, जो उसका B के साथ common है, तो B के साथ common यह है, A का तो पूरा था यह, पूरा circle था यह का, उसमें से यह common पार्ट हटा देंगे, तो अब क्या बचेगा, देखो मैं blue mark से इसको shade कर रहा हूँ, this is the part, that is left, जो मैं blue mark से, blue से mark कर रहा हूँ, this is basically my A minus B, A में से वो पार्ट हटा देता हूँ, जो उसका B के साथ common है, तो इसको मैं एक और form में लिख सकता हूँ, सोचो, मैंने बोला, अभी तुम्हें समझाया, कि मैं A में से कौन सा पार्ट हटाने वाला हूँ, जो उसका B के साथ common है, तो मैं इसको A minus B को, एक और तरीके से कैसे लिख सकता हूँ, set theory में ये भी देखेंगे हम, oh sorry, not set theory, जब Venn diagram पढ़ा हूँगा, वैसे अभी समझ में आ जायागा most of the students को, बट फिर भी नहीं आया, तो वाली बात बता रहा हूँ, A में से, A में से कौन सा पार्ट हटा दू, minus जो A का B के साथ common है, और A का B के साथ common को क्या बोलते हैं, A intersection B, तो I'll write here, A intersection B, that's it, कहानी संपला, ठीक है न, कहानी खतम, A में से वो पार्ट हटा दिया जो A का B के साथ common है, रट जाओ, A में से वो पार्ट हटा दिया जो A का B के साथ common है, ठीक है, I hope समझ में आया होगा, चल करो पॉस कापी करो इसको ए माइनस बीज़ सेट विच कंटेंस एलिमेंट्स ओफ ए विच आ नॉट इन बी ठीक है ना ये में से वह पार्ट अटा दिया जो उसका बी के साथ कॉमन है तो लेट से वही वाला एक्जम्पल है अपना जो बना चलता हा रहा है वन से फाइव है इंट्रेस्टिंग ये भी अब डिफरेंस ऑफ सेट में मैंद आया इगा इसमें देखना चालो तो सबसे पहले अगें ये को प्लोट किया वान फाइव इस इस अगें ख्लोस इस अगें ख्लोस था रिप्रेसेंट कर दिया ये नमबर लाइन पर अब क्या करें है आउस प अगर मैंने एक सारे elements ले लिए तो 1 से 5 आजाएगा लेकिन मुझे इसमें से कौन से elements हटाने है जो इसका बी के साथ common होगा मुझे बता है बी के साथ common क्या है इससे पहले वाले डाग्राम में देखा तो हमने this much part is common यहां से यहां तक का part common है यहां से लेके यहां तक का यह वाला part common है तो इसको हटा देते हैं तो 1 close से 5 close में से मैं 3 से 5 हटाओंगा तो what you left out is I'll first shade it on a number line तो यह blue shade में जो है that is left out तो मैंने इदर लगाया 1 और 3 अभी मैंने open और close नहीं लगाया that is the main important thing तो क्या लगाऊं मैं open लगाऊं close लगाऊं इदर open इदर close या इदर open इदर close क्या पहले तुम लोग सोचो ठीक है तो 1,5 में से मैंने अगर 3,5 हटाया यह तो पक्की बात है 1 तो close आएगा यह तो I think सबको पता मलत चल रहोगा what about 3 बच्चे इदर लोग गल्ती करते हैं इद this is wrong क्यों भाई क्यों रॉंग है 3,5 हटा दिया तो 1 से 3 तो बचे नहीं the correct answer is 1,3 इदर भी close but here it is open लिख ले न ये cross करके भी लिखना ये correct भी लिखना क्यों ऐसा क्यों मैंने क्या बोला था वो सारे elements हटाने जो A और B में common है तो 3 जो element है single element 3 that is common between A and B ये और भी दोनों में आ रहा है na single element जो 3 है तो 3 हटेगा ना यहां से A में से हटाएंगे ना 3 तो क्या हटाएंगे 3 close से 5 close हटाएंगे तो 3 close से 5 close हटाऊँगा ना तो 3 हट गाएगा तो 3 पे open आएगा इस इंपॉर्टेंट ये समय में आया बच्छो चलो मैंने एक्चुली डिस्क्रीट के एक्जामपल नहीं लिया तो एक दो एक्जामपल डिस्क्रीट के ओर लेता हूं उसके बाद फिर अपन एंड अप करेंगे आज का लेक्शर ठीक है तो जस्ट कॉपी दिस पार बहुत स्लोली स्लोल जाएंगे डोंट वरी जस्ट बीवित मीं हम बहुत उपर लेवल तच करने वाले हैं ठीक है ना बट एक-एक सीडी करके हैं ओके ओके तो डिस्क्रीट का ओर देख लेते मैं अभी एक्जामपल नहीं लिए ते इसलिए मैं बता रहा हूं पस लेट सेट A इस 1,2,3,4,5 लेट सेट B इस 4,5,7,9,11 चलो यह दो मैंने सेट ले लिए इस इस सेट A इस सेट B और बोट इस सेट कंटेन 5,5 elements ठीक है अब मुझे तीनों सेट निकालने एक तो A union B A intersection B and A minus B निकालो तुम लोग पहले वीडियो पॉस्ट करो एक बार तुम लोग निकालो ठीक है अब मैं इसको बता दे रहा हूं तो सबसे पहले तो काम क्या करेंगे हम A को प्लॉट करेंगे तो A को प्लॉट करेंगे let's say this is 1 तो 2 इदर आएगा 3 इदर आएगा 4 इदर आए 4, 5, 7, 9, 11 तो 4, 5 तो 4 तो मेरा यह रहा यहीं इसके नीचे लगतूंगा मैं 4 इसके नीचे 5 और मेरा कहा 7, 9, 11 तो let's say 7 इदर आया, 9 इदर आया, इदर 11 आया, अब अगें इसको अटा देश को, so this is here like this way, here it is this way, this way, this way and this way, so यह तो अभी हमने क्या किया, यह अभी को number line पर represent किया, now we'll see A union B, तो A union B में में मैंने क्या बताया था, the element should be present in at least one of A और B, अला हमें इसके अंदर वो elements लेने, जो A में present है, वो भी लेने, और दोनों में जो common elements है, वो भी हमें लेने, तो what is the answer for this, can you write on in your notes, देखो 1, 2, 3, 4, 5, तो A set के अंदर आगे, 4 और 5 तो दोनों के अं union B हुआ, वो क्या हुआ, 1, 2, 3, 4, 5, फिर 7, 9, 11, these all are in A union B, अब intersection का देख सकते हो, these two are common, so A intersection B is what, simply 4, 5, what about A minus B, A minus B, अब मैंने A minus B क्या बोला था, A के elements लेने है पहली तो मुझे, A के elements लेने है, बट उन में से वो हटा देना है, जो A का B के साथ common है, अब A का B के साथ common का है, 4 और 5, तो पहले तो मैं A के elements सारे थे, 1, 2, 3, 4, 5, इन में से 4 और 5 हटा दूँगा, तो what you left out is, 1, 2 and 3, that's it, so this is what, my A minus B set, clear हुआ बच्चो, so these are the various operations that we did, on discrete set as well as continuous set, and during the lecture, और अभी में तुम लो को कुछ कोशन्स, illustration, homework के लिए भी दे दूँआ, for practice purpose, ठीक है, so that's it, और कल मिलते हैं फिर इसी के अंदर नए पार्ट के साथ, thank you